नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है HIMANSHU SHARMA और आज एक बार फिर आपके सामने नए पाँच geographical terms लेकर। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करो अगर अभी तक नहीं किया है, और वीडियो को लाइक करो, शेयर करो वीडियो को ताकि और लोगों तक भी ये पहुँचे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हमारा आज का पहला वर्ड कौन सा है। हमारा पहला वर्ड है एल्कलाइन सॉइल। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने अल्काली एक टर्म पढ़ा हुआ था, उसके बारे में ही, उसी से रिलेटेड ये एल्कलाइन सॉइल है। क्या होती है देखो, ऐसी सॉइल जिसका पीएच वैल्यू या पीएच रिएक्शन सात से ऊपर हो, कहीं कहीं पर एट पॉइंट फाइव भी लिखा है बट वो भी सात से ऊपर ही है। ठीक है, तो जिसका पीएच वैल्यू सात से ऊपर हो, देखो सात से ऊपर वाले को हम एल्कलाइन कहते हैं, सात से नीचे वाले को हम एसिडिक कहते हैं। तो जिसका पीएच वैल्यू सात से ऊपर होता है उसको हम एल्कलाइन सॉइल कहते हैं। अब ये बनती कैसे है देखो, अ, क्या होता है, एरिड रीजन यानी कि जो ड्राई एरिया होता है, स्पेशली ड्राई एरिया मतलब रेगिस्तान का जो एरिया होता है, वहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, वाटर इवेपोरेट हो जाता है, सारे के सारे न्यूट्रिशंस जो होते हैं वो लीच्ड हो जाते हैं। ठीक है ना, या तो इवेपोरेशन के थ्रू या कैसे भी वो ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन जो सॉल्यूबल सॉल्ट होता है, जो नमक पानी में घुला हुआ होता है, वो नहीं लीच होता, वो वहीं का वहीं रह जाता है और बल्कि उसकी एक पतली सी लेयर बन जाती है वहाँ पर। ठीक है, इसकी वजह से ये जो सॉइल है ये एल्कलाइन हो जाती है। ठीक है, तो याद रखिएगा जिसका पीएच वैल्यू सात से ऊपर है, जहां पर आपको सॉल्यूबल सॉल्ट खासकर सोडियम देखने को मिलता है, उसको हम एल्कलाइन सॉइल कहते हैं। और ये बहुत ही इनफर्टाइल सॉइल होती है, इसमें किसी भी तरह की खेतीबाड़ी नहीं की जा सकती। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा एलुवियल सॉइल। ये तो सभी ने सुना होगा, एलुवियल मतलब जलोढ़ मिट्टी जिसको बोलते हैं। क्या है भाई, एक एजोनल सॉइल है। एजोनल का क्या मतलब होता है, जो किसी एक फिक्स जोन में नहीं है। जैसे आप देखोगे कि काली मिट्टी एक फिक्स जोन है जिसमें आपका, अ, थोड़ा बहुत महाराष्ट्र, तेलंगाना, कर्नाटक ये वाला एरिया आता है। लाल मिट्टी का भी एक फिक्स जोन है, वो एक जोनल सॉइल है। लेकिन एलुवियल सॉइल का कोई जोन नहीं है। क्यों? क्योंकि ये पहाड़ पे भी फिक्स जगह पर नहीं है, वहां से बह के नीचे आ जाती है। ठीक है, एक्सपेंड करती रहती है। आपको ये पूरी अर्थ पर या फिर इंडिया के केस में भी बात करें तो जगह जगह पर मिलेगी, किसी एक जगह पर नहीं मिलेगी आपको, कोई फिक्स इसकी जगह नहीं है। क्यों? क्योंकि ये लगातार बनती रहती है ना, इसका, अ, एक तरह से कहते हो प्रोसेस चलता रहता है इसके बनने का। नदियां जैसे जैसे बहती रहती हैं, डिपोजिशन करती रहती हैं, न्यू एलुवियल बनती रहती है। ठीक है, तो ये एक एजोनल सॉइल है। ठीक है, और न्यूली डिपॉजिटेड एलुवियम, वही जो मैंने आपको बताया, रिवर जैसे ही बहती है अपने सेडिमेंट्स नए नए एक्सपेंड करती रहती है, डिपॉजिट करती रहती है, उससे ये जो सॉइल बनती है उसको हम एलुवियल सॉइल कहते हैं। नेक्स्ट।
नेक्स्ट आता है हमारा एलुवियल फैन। देखिए मैंने यहाँ पर डायग्राम लगा दिया है आपके लिए ताकि आपको आसानी से समझ में आए एलुवियल फैन क्या होता है। अब आप पढ़ लीजिए ऊपर जो लिखा हुआ है, लेकिन मैं आपको डायग्राम के थ्रू समझाता हूँ। Let me use a laser pointer. ये जो आप एरिया देख रहे हैं ये माउंटेन, माउंटेन से एक रिवर निकल रही है, ठीक है, माउंटेन से एक रिवर निकल रही है। अब ये जहाँ जहाँ मेरा पॉइंटर जा रहा है आप इस जगह पर देखिए, ये जो शेप है ये एक पंखे की तरह है, एक फैन के शेप में ये डिपोजिशन हुआ है। और क्योंकि ये डिपोजिशन किसका है, एलुवियल सॉइल का है, तो फैन एंड एलुवियल को मिलाकर इसको बोल दिया गया है एलुवियल फैन। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ग्रेवल्स होते हैं, छोटे-छोटे कंकड़ पत्थर, ठीक है, या फिर बालू भी हो सकती है, और कई सारे छोटे-छोटे एलिमेंट्स भी इसके अंदर हो सकते हैं जिसको एलुवियम कहा जाता है, ठीक है। तो समझ गए आप एलुवियल फैन किसे कहते हैं। एक एलुवियल सॉइल का डिपोजिशन जिसका शेप एक पंखे के आकार का होता है, ट्रायंगल होता है शेप में, उसको हम एलुवियल फैन कहते हैं। नेक्स्ट, एलुवियम, जैसा कि हमने लास्ट में पढ़ा था कि जिस चीज का डिपोजिशन हो रहा है एलुवियल फैन में, किस चीज का हो रहा है, क्ले का हो रहा है, सिल्ट का हो रहा है, सैंड का हो रहा है, ग्रेवल का हो रहा है, ये सारी चीजों का मिक्सचर जो डिपॉजिट होता है ना, उस डिपॉजिटेड मटेरियल को हम एलुवियम कहते हैं। क्या कहते हैं? एलुवियम कहते हैं। नेक्स्ट, अल्पाइन। अल्पाइन क्या होता है भाई? The part of mountain above the tree line and the below permanent snow. आपने देखा होगा कि माउंटेन्स पर बहुत जो ऊंचे ऊंचे माउंटेन हैं उनमें जो सबसे ऊंची जगह होती है ना, एक बाउंड्री होती है जहां पर पूरे साल बर्फ रहती है, चाहे गर्मी का मौसम हो, चाहे बरसात का मौसम हो या फिर सर्दी का मौसम हो, वहां पे पूरे साल बर्फ रहती ही रहती है, ठीक है। और एक वो लाइन भी होती है जहां से पेड़ पौधे कम होने लगते हैं, या धीरे धीरे आप देखोगे कि एक लिमिट तक तो पेड़ हैं, उसके बाद पेड़ नहीं है, ठीक है। तो वो जो परमानेंट स्नो है और जहां पर ये पेड़ों की लाइन खत्म हो रही है उसके बीच का जो एरिया है उसको हम अल्पाइन कहते हैं, ठीक है। तो ये थे हमारे आज के पांच शब्द। उम्मीद है आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में नए पांच शब्दों के साथ। तब तक आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए और बहुत-बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।